दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में नए साल पर नहीं छलक पाएंगे जाम, पुलिस ने बनाया स्पेशल प्लान, हुड़दंगियों पर भी होगी कार्रवाई। जी हां, बिहार में नए साल के जश्न पर पुलिस का कड़ा पहरा होगा। शराबियों व धंधेबाजों की धरपकड़ के लिए पुलिस ठिकानों पर ताबड़तोड़ छापेमारी करेगी। छापेमारी का यह अभियान 27 दिसंबर से 1 जनवरी की रात तक चलेगा। इसके तहत hotel, club, guest house, lodge व अपार्टमेंट और पार्कों सहित अन्य जगहों पर पुलिस सघन तलाशी करेगी। चौक चौराहों पर भी रोको टोको अभियान चलाकर पुलिस वाहनों व उससे सवार लोगों की जांच करेगी। ब्रेथ एनालाइजर के साथ पियक्कड़ों की जांच होगी। इसके लिए एसएसपी उपेंद्र शर्मा की ओर से सभी थानों को अतिरिक्त बल मुहैया कराया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के सरकारी स्कूलों में महंगी हुई पढ़ाई, ढाई गुना तक बढ़ी फीस, जाने अब किसके लिए देना होगा कितना शुल्क। जी हां, राज्य के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में विद्यार्थियों का प्रवेश शुल्क बढ़ाकर पचास रुपये कर दिया गया है। अब तक यह शुल्क क्रमशः बीस रुपये और पंद्रह रुपये था। इसी प्रकार विकास शुल्क के रूप में माध्यमिक विद्यालयों में अस्सी रुपये को यथावत रखते हुए उच्च माध्यमिक विद्यालयों में यह शुल्क एक सौ साठ से दो सौ रुपये कर दिया गया है। वहीं माध्यमिक विद्यालयों में अनुपस्थिति और विलंब शुल्क दंड को खत्म कर दिया गया है, जो एक रुपये था। इसी प्रकार माध्यमिक विद्यालयों में पुनः प्रवेश शुल्क को भी समाप्त कर दिया गया है। माध्यमिक मनोरंजन शुल्क को 10 से बढ़ाकर 20, विद्युत शुल्क को 10 से 20 और विद्यालय रखरखाव के रूप में पचास रुपये नया शुल्क लगाया गया है। उच्च माध्यमिक विद्यालयों में मनोरंजन शुल्क को बीस रुपये से बढ़ाकर 60, विद्युत शुल्क को 60 से बढ़ाकर 80 तथा रखरखाव शुल्क को यथावत डेढ़ सौ रुपये रखा गया है। इसके अलावा माध्यमिक में परिचय पत्र के लिए बीस रुपये लगेंगे, जो पहले नहीं लिए जाते थे। उच्च माध्यमिक में परिचय पत्र के लिए पूर्व की भांति बीस रुपये ही लगेंगे। वहीं माध्यमिक में फॉर्म और प्रोस्पेक्टस का शुल्क पचास रुपये होगा, जो पहले नहीं।
वही
साथ ही आपको बता दें कि अनुसूचित जाति, जनजाति से शिक्षण और विकास शुल्क नहीं लिए जाएंगे।
नहीं था।
बड़ी खबर, पटना के एक प्राइवेट स्कूल में दो छात्र पाए गए कोरोना पॉजिटिव, बिहार में मिले सत्रह नए संक्रमित। जी हां, देश में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। नवंबर महीने के मुकाबले दिसंबर में संक्रमण तेजी से बढ़ा है। पिछले 24 घंटे के भीतर बिहार में कोरोना के सत्रह नए मामले सामने आए हैं, जिसमें पटना में ग्यारह और सिवान में दो नए केस के मिलने से हड़कंप मचा हुआ है। पटना के प्राइवेट स्कूल में दो छात्र कोरोना संक्रमित मिले हैं। दानापुर खगल रोड स्थित स्कूल में कोरोना का केस मिला है।
स्कूल प्रशासन की माने तो क्लास सिक्स बी और दूसरी कक्षा के छात्र की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है, जिसके बाद उस क्लास के सभी छात्रों की कोरोना जांच कराई गई है, जिसमें सभी की रिपोर्ट निगेटिव आई है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड के दसवीं में फर्स्ट आने वाले स्टूडेंट को मिलेगी आर्थिक सहायता, जानिए क्या है नियम और शर्तें। जी हाँ, बिहार बोर्ड के दसवीं पास कर चुके स्टूडेंट के लिए बिहार सरकार ने आर्थिक मदद का ऐलान किया है। इसके लिए एजुकेशन डिपार्टमेंट में करेंट फाइनेंशियल ईयर में 423 करोड़ रुपए की धनराशि जारी कर दी है। इसके तहत बिहार के मैट्रिक पास छात्रों की आर्थिक सहायता की जाएगी। हालांकि इसके कुछ नियम और शर्तें हैं। यह धनराशि फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के अंतर्गत अप्रूव की गई है। जल्द ही स्टूडेंट इसका फायदा उठा सकेंगे। आपके जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना का लाभ बैकवर्ड क्लास और अदर बैकवर्ड क्लास के स्टूडेंट उठा सकते हैं। इसके साथ ही जरूरी है कि कैंडिडेट्स ने क्लास दसवीं प्रथम श्रेणी में पास की है, ऐसा होने पर ही उन्हें यह धनराशि दी जाएगी। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आपको संबंधित डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। ये भी ध्यान रखें कि सहायता उन कैंडिडेट को ही मिलेगी जिनके परिवार की वार्षिक आय डेढ़ लाख से कम है। सरकार द्वारा घोषित योजना के तहत हर स्टूडेंट को दस हजार रुपये की धनराशि दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में स्कूलों का कैलेंडर हुआ जारी, सरकारी हाई स्कूल और प्लस टू में होगी साठ छुट्टी। जी हां, बिहार के राजकीय, राजकीकृत और प्रोजेक्ट उच्च तथा उच्च माध्यमिक विद्यालयों में वर्ष 2022 में कुल मिलाकर 60 दिन अवकाश रहेगा। अवकाश के पाँच दिन और इसमें जुड़े हैं। हालांकि ये रविवार है। माध्यमिक शिक्षा कार्यालय की ओर से निदेशक मनोज कुमार ने बुधवार को अवकाश कैलेंडर जारी किया है। खास बात यह है कि अब तक इस कैलेंडर में राजकीय विद्यालय को भी समाहित किया गया है। पांच रविवार को छोड़कर जो साठ दिन अवकाश के घोषित हुए हैं, उनमें तीन दिन निरीक्षण अवकाश के भी शामिल किए गए हैं। इसके अलावा बड़ी छुट्टियों में होली जो सत्रह से अठारह मार्च पर दो दिन, ग्रीष्म अवकाश के तेईस दिन जो तेईस मई से चौदह जून तक है, छह दिन दुर्गा पूजा के जो एक से छह अक्टूबर पर, दिवाली पर दो दिन जो चौबीस और पच्चीस अक्टूबर तक, छठ पूजा पर चार दिन जो अट्ठाईस से इकतीस अक्टूबर की छुट्टी शामिल है। बड़ी खबर, नीतीश कुमार का बड़ा ऐलान, अब केवल उसी शादी में जाएंगे जिसके कार्ड पर लिखा होगा दहेज नहीं लिया गया। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बुधवार को मोतिहारी से समाज सुधार अभियान की शुरुआत की। मोतिहारी पहुंचने के बाद सीएम नीतीश ऐतिहासिक गांधी मैदान पहुंचे। नीतीश कुमार ने शराबबंदी, दहेज व बाल विवाह के खिलाफ बोलते बोलते उन्होंने बड़ी घोषणा कर दी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि पहले देखते थे कि शादी के कार्ड पर लिखा रहता था कि हम इस शादी में दहेज नहीं ले रहे हैं, लेकिन अब लोग ये लिखते ही नहीं है, ये बात ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि मैं बता दे रहा हूं कि चाहे कोई भी कितना भी करीबी क्यों ना हो, जिस कार्ड पर अबर ए नहीं लिखा होगा मैं उस शादी में नहीं जाऊंगा। आप भी इस बात का प्रण लीजिए। नीतीश ने शराबबंदी को लेकर पुरानी बातों पर ही जोर दिया और कहा कि शराबबंदी महिलाओं के लिए कहने पर किया, इससे अब समाज की स्थिति काफी सुधर गई है। आप लोग भी साथ दें और प्रण लेके शराबबंदी, दहेज और बाल विवाह के खिलाफ खड़ा रहेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस कांस्टेबल पीईटी परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी, यहां देखें डिटेल्स। जी हां, केंद्रीय कांस्टेबल चयन बोर्ड ने बुधवार को कहा कि बिहार पुलिस कांस्टेबल शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन 28 जनवरी से होगा। सीएसबीसी पीईटी एडमिट कार्ड 5 जनवरी को जारी होगा। उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट csbc.bihar.nic.in से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जो उम्मीदवार एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाएंगे वे 24-25 जनवरी को सीएसबीसी से संपर्क कर सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार के कई जिलों में शीतलहर की चेतावनी, मौसम विज्ञान केंद्र ने किया अलर्ट। जी हां, बिहार में ठंड बढ़ने लगी है। हर दिन तापमान में तेजी से गिरावट हो रही है। पहाड़ी इलाकों से आ रही पछुआ हवा के कारण बिहार के तापमान में गिरावट देखी जा रही है। जहां विभाग ने राज्य के एक जिलों के लिए शीत घोषित किया है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राज्य के बक्सर, भभुआ, औरंगाबाद, नवादा, गया, पूर्णिया, किशनगंज, दरभंगा, मधुबनी, भभुआ और रोहतास में शीतलहर का पूर्वानुमान है। वहीं तीन दिनों के बाद राज्य के मौसम में कुछ बदलाव दिखेगा। मौसम विज्ञानी संजय कुमार की माने तो 24 दिसंबर से पछुआ की जगह पूर्वी हवा चलने के आसार है, जिसके कारण न्यूनतम तापमान में सुधार होगा। बड़ी खबर, पटना जंक्शन पर अब मेट्रो की तरह रेलवे कार्ड से ले सकेंगे टिकट, लाइन में खड़े रहने की समस्या होगी खत्म। जी हां, रेलवे की तरफ से अब एक नई सुविधा बिहार के स्टेशनों पर मुहैया कराई जाएगी। मेट्रो स्टेशन की तर्ज पर ही अब रेलवे भी यात्रा कार्ड की सुविधा देने जा रही है। पटना जंक्शन समेत राजधानी के प्रमुख स्टेशनों पर पहले यह सुविधा शुरू की जाएगी। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार रेलवे की ओर से यात्रियों के लिए कार्ड की सुविधा दी जाएगी। टिकटों के लिए लंबी कतार लगाने के बजाय अब इसी कार्ड के जरिए मशीनें से ही टिकट ले सकेंगे। इसके लिए स्टेशनों पर ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन लगाई जाएगी। जानकारी के अनुसार इसकी शुरुआत पहले पटना जंक्शन से की जाएगी। पटना जंक्शन पर टिकट मशीन लगाने के बाद फिर राजधानी के प्रमुख स्टेशनों पर इसे लगाने की तैयारी है। Rajendra Nagar terminal, Pataliputra junction, Danapur station से सफर करने वाले यात्रियों को भी इस सुविधा का लाभ जल्द ही मिलेगा। ऐसा अनुमान है कि नए साल से पहले या दूसरे महीने से इसकी शुरुआत हो सकती है। अगली बड़ी खबर, बिहार में महंगी होगी बिजली, कंपनी की याचिका हुई स्वीकार, आयोग लेगा आम लोगों की राय। जी हां, बिहार में बिजली महंगी हो सकती है। बिजली दरों में वृद्धि को लेकर बिजली कंपनियों द्वारा दायर याचिका को बिहार विद्युत विनियामक आयोग ने स्वीकार कर लिया है। अब आयोग जनवरी और फरवरी माह में पटना सहित बिहार के पाँच शहरों में शिविर लगाकर प्रस्तावित दरों पर आम लोगों से राय लेगा। जनवरी फरवरी में जन सुनवाई पूरी कर मार्च महीने में नई दरों की घोषणा कर दी जाएगी। बिहार विद्युत विनियामक आयोग के अध्यक्ष शिशिर सिन्हा ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि कंपनी की याचिका स्वीकृत कर बिजली दर तय करने की विधिवत प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार के स्कूलों में नर्सरी से पढ़ाए जाएँगे आयुर्वेद व योग। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेद ने तैयार किया ड्राफ्ट। जी हाँ, बिहार के स्कूलों में नर्सरी से ही बच्चों को आयुर्वेद और योग पढ़ाने की तैयारी चल रही है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेद के विशेषज्ञों ने पाठ्यक्रम का ड्राफ्ट भी तैयार कर लिया है। ड्राफ्ट को अभी केंद्र सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षात्कार विभाग को भेजा गया है। उम्मीद है जल्द ही वहां से मंजूरी मिल जाएगी और पाठ्यक्रम में शामिल हो जाएगा। इस बात की जानकारी आयुष मंत्रालय की ओर से लोकसभा में सरकार के मंत्री ने दी है। खबर, ग्रेजुएट लड़कियों को नए साल का तोहफा, अब प्रोत्साहन राशि के रूप में मिलेंगे पचास हजार रुपये, शिक्षा विभाग ने दिए आदेश। जी हाँ, बिहार में मुख्यमंत्री कन्या उत्थान और मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत स्नातक पास दो लाख से अधिक छात्राओं को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। 2021-22 में स्नातक पास छात्रा को पचास पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। वहीं 25 अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2021 तक स्नातक पास छात्राओं को प्रोत्साहन राशि के रूप में पच्चीस पच्चीस हजार रुपये दिए जाएंगे। इसको लेकर बिहार शिक्षा विभाग ने सभी विद्यालय को निर्देश दिए हैं। साथ ही इस साल के अंत तक लंबित आवेदन को सत्यापन करने का अल्टीमेटम दिया है। बड़ी खबर, आयुष्मान भारत कार्ड से बिहार में अब किडनी ट्रांसप्लांट भी, कोरोना व एएस का इलाज भी करा सके। आयुष्मान भारत कार्ड से अब किडनी ट्रांसप्लांट भी हो सकेगा। बिहार में पहली बार कार्ड में यह पैकेज जोड़ा गया है। अब तक मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ जैसे दूसरे राज्यों में आयुष्मान भारत कार्ड से किडनी ट्रांसप्लांट की राशि का भुगतान होता था। आयुष्मान भारत के निदेशक डॉक्टर अरशद ने बताया कि बिहार में भी अब आयुष्मान भारत कार्ड से किडनी ट्रांसप्लांट किया जा सकेगा। अभी पटना के आईजीआईएमएस में इसकी सुविधा शुरू हुई है। बाकी जिस अस्पताल में यह सुविधा दी जाएगी वहां भी मरीज अपना इलाज करा सकेंगे। अगली बड़ी खबर, एनडीए परीक्षा 2022 के लिए आवेदन शुरू, 400 पदों के लिए संघ लोक सेवा आयोग ने जारी की अधिसूचना। जी हाँ, यूपीएससी एनडीए परीक्षा की तैयारी में जुटे उम्मीदवारों के लिए महत्वपूर्ण खबर है। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा वर्ष 2022 की पहली सम्मिलित रक्षा अकादमी परीक्षा के लिए अधिसूचना कल 22 दिसंबर 2021 को जारी कर दी गई है। आयोग द्वारा कुल 400 पदों के लिए अधिसूचना आधिकारिक वेबसाइट upsc.government.in पर जारी की गई है, जिसमें से 19 रिक्तियां महिला उम्मीदवारों के लिए आरक्षित है। आपको बता दें कि आवेदन की प्रक्रिया 22 दिसंबर से शुरू हो चुकी है। ऐसे सभी उम्मीदवार जो यूपीएससी एनडीए परीक्षा 2022 के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू होने के इंतजार कर रहे हैं, वे अधिसूचना जारी होने के बाद यूपीएससी के एप्लीकेशन पोर्टल यूपीएससीऑनलाइन.nic.in पर उपलब्ध कराए जाने वाले ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के माध्यम से आवेदन कर पाएंगे। और अंत की बड़ी खबर, एशियन हॉकी चैंपियनशिप में भारत ने जीता ब्रॉन्ज। रोमांचक मुकाबले में पाकिस्तान को चार तीन से दी मात। टूर्नामेंट में हरमनप्रीत ने दागे आठ गोल। जी हाँ, एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी के रोमांचक मुकाबले में टीम इंडिया ने चीर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान को चार तीन से हरा दिया है। मैच में मिली जीत के साथ ही भारतीय टीम ने न सिर्फ ब्रॉन्ज मेडल पर कब्जा जमाया, बल्कि इस टूर्नामेंट में तीसरे पर फिनिश किया है। वहीं पाक टीम चौथे पायदान पर रही। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिजली का दर महंगा करने का फैसला सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।